देखिए गाइस, यम्मी टेस्टी होली स्पेशल मठरियाँ और खुरमे। तो देखिए कितने यम्मी तरीके से बनाए हैं हमने, ये आटे से बनाए हैं। तो देखिए कितना यम्मी लगता है। हेलो एवरीवन, आप सबका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Chhaya mishra में। गाइस ये देखिए एक कटोरी हमने चना भिगो दिया था ओवरनाइट के लिए। और ये देखिए एक दो से तीन हरी मिर्च और एक इंच अदरक का टुकड़ा। तो गाइस इनका हम बना लेंगे पेस्ट, हल्का सा पानी ऐड करते हुए। तो देखिए इस कंसिस्टेंसी में पेस्ट होना चाहिए, तो इस तरह से हम बना लेंगे। गाइस एक बात और, हमारे यहाँ लाइट की थोड़ी सी प्रॉब्लम रहती है, तो इस वजह से हम ये ग्राइंड करके रख लेते हैं। तो ये देख सकते हैं हमने सिर्फ और सिर्फ चने को पीसते समय पाँच से छः स्पून पानी यूज़ किया था, ज़्यादा नहीं यूज़ किया। तो हम अब बना लेते हैं, उसको रखते हैं साइड में और अब बना लेते हैं डो। तो ये हमने ले लिया एक कटोरी आटा और इसमें हम डालेंगे मोयन के लिए रिफाइंड ऑयल, या फिर आप घी भी ले सकते हैं। तो इसमें तीन से चार स्पून हमने मोयन डाल दिया है। अब इसको हम अच्छे से हाथ से मसलेंगे और इसके रेसे रेसे में जाना चाहिए ऑयल। तो ये देखिए आप फ्लेवरफुल चीज़ें डालेंगे, जो कि हमने कलर के लिए हल्दी पाउडर डाला है, लाल मिर्ची पाउडर, धनिया पाउडर और नमक स्वाद के अनुसार। इसे मिक्स करेंगे गाइस। और अब हम हल्का हल्का पानी डालते हुए एक सख्त डो लगा लेंगे। तो ये देख सकते हैं। एक बात और गाइस, तीखा आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। हमारे बच्चे छोटे हैं तो वो छोटे छोटे बच्चे खाते हैं, इस वजह से उनको तीखा ज़्यादा लगता है, इस वजह से हम मिर्च वगैरह का इस्तेमाल कम करते हैं। तो ये देखिए इस तरह से हम डो लगा कर रख लेंगे। सख्त डो है हमारा, तो इसको ढक कर रख देंगे दस मिनट के लिए। तब तक हम आगे पेस्ट बना ले देख लेते हैं कि आगे हमें क्या करना। तो देखिए दो प्याज ले लिए हैं और पाँच से छः कली लहसुन की, इनको हम चॉपर में चॉप करेंगे। और ये देखिए हम अपना इसमें ऐड कर देंगे हरी धनिया, चॉपर में चॉप किया हुआ प्याज लहसुन, और ये हमने ले ली है धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर कलर के लिए, और ये चिली फ्लेक्स जो कि देखने में अच्छी लगेगी, चाट मसाला, हींग दो से तीन पिंच, नमक टेस्ट के अनुसार, और ये रहा गरम मसाला थोड़ा सा, यानी हाफ टी स्पून। तो इसको करेंगे मिक्स अच्छे से। तो ये देख सकते हैं गाइस, बहुत यम्मी टेस्टी नाश्ता बनने वाला है। ये देखिए गाइस, आटा हमारा दस मिनट रेस्ट करते हुए हो गया, तो इसको हम लेंगे मसल। और अब हम क्या करते हैं, इस आटे की तोड़ेंगे लोइयाँ। तो ये देख सकते हैं गाइस, लोइयाँ तोड़ लेंगे। तीन लोइयाँ लगभग लगभग हमारी बन चुकी हैं। तो इनको हम गोल करते हुए, रोल करते हुए इसकी हम बनाएंगे लोई, और इसको हम फिर ये देखिए, बेलेंगे एक बड़ी सी पूड़ी और मीडियम थिकनेस की मतलब बहुत पतली भी नहीं होनी चाहिए और बहुत मोटी भी नहीं होनी चाहिए। तो इसको हम बेल लेंगे इस तरह से घुमाते हुए, देखिए अच्छे से घुमा, घुमाते हुए बेल लेंगे। और ये देखिए बिल्कुल तैयार हो चुकी है, इतनी थिकनेस की होनी चाहिए। तो इसको हम स्क्वायर से, स्क्वायर में कट करेंगे। तो ये जो साइड साइड के किनारे जो कट कर आएँगे वो उसको हम दोबारा यूज़ कर लेंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी दोबारा यूज़ करने में। तो ये देख सकते हैं गाइस, इसी तरह से इसको हम उसी में फिर से ऐड करेंगे। अब इसको हम कट करेंगे, जैसे हम बर्फ़ी कट करते हैं बस उसी तरह से हमें इसे कट करना है। आप चाहें तो लंबी लंबी स्ट्रिप निकाल सकते हैं या फिर आप अपने मन के हिसाब से कट कर सकते हैं। तो देखिए एक एक तरह से और कट करके बताना, हम बताएंगे इसको कट करना दिखाएंगे कि कैसे और भी बनाते हैं। तो दो ही तरीके से बनाएंगे। तो ये देखिए इस तरह से लंबी लंबी स्ट्रिप निकल आई हैं। तो अब देखना ये है कि हमें आगे क्या करना है। तो ये देखिएगा इसमें अब हम करेंगे एक फॉग ले लेंगे, उससे करेंगे प्रिक। देखिए इसमें इसलिए ये छेद करने हैं जिससे कि हमारी फूल करना आए, अच्छे से अंदर तक कुक होके अच्छे से हो जाए। तो ये देख सकते हैं गाइस, इस तरह से हम इसे प्रिक कर लेंगे। सारी के सारी देखिए प्रिक हो चुकी हैं। तो चलिए अब देखिए हम क्या करते हैं। तो वही ले लेंगे अपना बैटर, इस तरह से हम इस पर चिपका लेंगे। देखिए इस पर थोड़ा सा हम रखेंगे अच्छे से और इसको पूरी उस पर स्ट्रिप पर फैला देंगे। ये देख सकते हैं गाइस, ये बहुत टेस्टी लगता है गाइस। इससे आप बच्चों के शरीर में प्रोटीन भी ज़्यादा चला जाता है और बच्चों को ये खाने में थोड़ा सा अच्छा भी लगता है। और दो से तीन दिन रख कर आप खा भी सकते हैं और टिफ़िन बॉक्स में भी बच्चों के ये रख सकते हैं आसानी से। अगर आपको टिफ़िन बॉक्स में रखना है तो बस सारा बैटर बना करके रख दीजिए रात में, सुबह आटे का डो लगाइए और ये बना करके दे दीजिए, बहुत आसान है। ये देखिए इस तरह से हमने बना ली है सारी। तो अब इनको हम करेंगे फ्राई। तो देख सकते हैं गाइस ऑयल हो चुका है, हीट अच्छी आने लगी है। तो ये देखिए हमको किस तरह से इसको डालना है, इसको फ्राई करना है। तो जिस पर हमने अपना बैटर लगाया था चने का, तो उसको हमें उलट कर डालना है। चने का जिधर हमने चना लगाया था, चने का पेस्ट बनाकर लगाया था, उसको हमें नीचे करना है और पूड़ी को ऊपर। क्यों? क्योंकि चने का जो पेस्ट होता है उसको पकने में थोड़ा सा टाइम लगता है, क्योंकि जो चना होता है वो सब सूखा होता है और कच्चा होता है और गीला भी होता है, इसलिए उसको पकने में टाइम लगता है और ऊपर की पूड़ी बहुत जल्दी पक जाती है। तो ये देखिए इस तरह से उलटते पलटते हम इसको सेक लेंगे।
देखिए आप लोग सोच रहे होंगे ना ये सारा निकल जाएगा, लेकिन नहीं। देख सकते हैं आप, कोई भी स्ट्रिप ऐसी नहीं है जिसका बैटर निकल गया हो। तो इसी तरह से हम सारा का सारा क्रिस्पी सेक लेंगे। तो देखिए सिक चुका है हमारा क्रिस्पी। तो ये गाइस बहुत हेल्दी है। ये समोसे और जो आप लोग मोमोज समोसे खाते हैं उनसे भी बहुत टेस्टी यम्मी है। तो ये देखिए इस तरह से हम निकाल कर अलग साइड में रख लेंगे। तो देखिए देखने में भी कितने अच्छे लग रहे हैं, यम्मी लग रहे हैं। तो ये देखिए प्लेट में हम निकाल कर रख रहे हैं। तो अब देखिए दूसरा तरीका, उसी तरह से हमने उतनी ही थिकनेस की पूड़ी हमने बेल ली है और अब एक इस तरह से लेंगे ग्लास छोटा सा तेज़ धार का, आपके पास कुकी कटर हो वो भी ले सकते हैं। तो इस तरह से हम बनाएंगे राउंड राउंड सेफ के। तो जो इसमें कट इस इसका भी जो कटन कटन बचेगा, जो कटते हुए आटा बच जाएगा, तो उसको भी हम फिर से रीयूज़ कर लेंगे, फिर से बना लेंगे। तो ये देखिए सारे के सारे कट चुके हैं और इसमें भी हम उसी तरह से प्रिक करेंगे, उसी तरह से हम होल बनाएंगे। ये देखिए अपना कांटा ले लिया, उसी तरह से हम कट देंगे। तो इनको भी हम ऐसे ही बना कर के करेंगे और जो बैटर बचा हुआ है उसको भी हम ऐसे ही जैसे उसमें लगाया था बस उसी तरह से हम इसमें लगा लेंगे बैटर को। ये देखिए गाइस हमारा हो चुका है बैटर। अब हम इसे बैटर लगा लेंगे और अच्छे से उसी तरह से फ्राई कर लेंगे जैसे हमने बाकी की फ्राई करी थी। तो देखिए एक यूनिक तरीके से मठरियाँ बना करके हमने तैयार करी हैं और इस होली आप लोग ये मठरियाँ बना करके अपने घर वालों को भी हैरान कर दीजिए, क्योंकि बहुत टेस्टी और बहुत यम्मी बनकर तैयार होती है। तो देखिए उसी तरह से हमने फ्राई कर ली है। तो ये देखिए हमारी बन करके तैयार है टेस्टी एंड हेल्दी नाश्ता, जो कि बच्चों को भी बहुत अच्छा लगने वाला है और प्रोटीन से तो भरपूर है ही है और यम्मी टेस्टी। बच्चे ये नाश्ता खाएंगे ना तो समोसे पकौड़ी ये सब खाना भूल जाएंगे। बहुत टेस्टी लगता है ये नाश्ता। तो इस होली पर ये ज़रूर बनाएं। ये देखिए क्रिस्पी तो इतना होता है कि आप लोग सच में खुश हो जाएंगे, इतना क्रिस्पी और यम्मी। तो गाइज़ हमारी ये रेसिपी आज की अगर पसंद आई हो तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर।